फ्रेंड्स, एक रूम में kitna board hona chahiye और कितना एक रूम में kitna point देना चाहिए जो कि बेस्ट होता है आ, पूरा रूम के लिए और अच्छा खिलता भी है, देखने में अच्छा भी लगता है। तो यहाँ पर हम रूम के अंदर एंट्री कर रहे हैं। यहाँ पर हम जो है वायरिंग कर चुके हैं एक रूम में और यहाँ पर मैं आपको दिखाने वाला हूँ, देख सकते हैं। ये यहाँ से पल्ला लगेगा, पल्ला छोड़ करके इधर स्विच board दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। और इसके देखिए, इसके जस्ट इधर इधर में भी एक छज्जी है, छज्जी के नीचे भी board दे सकते हैं आप, लेकिन यहाँ पर वॉल ड्रॉप बनेगा, इसके इसके वजह से यहाँ पर जो है ना कैंसिल कर दिया गया है कि यहाँ पर आ, स्विच board मत दो, ठीक है। देखिए यहाँ पर मैंने स्विच board दिया है और चार स्पॉट लाइट है, स्पॉट बॉक्स एक दो, यहाँ पर भी तीन और एक चार। ये छज्जी है, डेढ़ फीट छोड़ करके मैंने ये स्पॉट लाइट जो है स्पॉट बॉक्स मैंने दिया है। यहाँ पर इसको डेढ़ फीट माइनस कर दिया है, उसके बाद से मैंने नापी करके यहाँ पर दिया हुआ है दोनों लाइट, इधर का सामने वाला और आगे का दोनों लाइट दिया हुआ है। और इसमें एक लाइट यहाँ पर है, एक लाइट वहाँ पर है, एक लाइट वहाँ पर है। वो एसी का board है, टू ए टू मॉडलर, ठीक है, टू ए board. और नीचे में है उसका स्विच board और वहीं पर एक बेड स्विच भी रहेगा, इस इसका या फिर इसका किसी का भी एक बेड स्विच दे सक दे सकते हैं। और वहाँ पर सिक्स मॉडलर का board है, उसमें एक एसी का स्टार्टर आ जाएगा, एक एसी का स्टार्टर आ जाएगा, बाकी बच गया दो घर, दो घर में एक इस लाइट का, एक इस लाइट का, ठीक है, एक बेड स्विच का और एक स्विच और एक सॉकेट और आ जाएगा आराम से। तो यहाँ पर इसके लिए यहाँ दिया गया है और एक बारह मॉडलर का board है जो कि पूरा का लाइट का फैन का भी यहीं पर रहेगा। तो इतना काफ़ी है एक रूम के लिए। इसके अलावा और board दीजिएगा घर में तो आपको घर अच्छा नहीं लगेगा, भद्दा लगेगा देखने में। इतना काफ़ी है, बढ़िया लगेगा, अच्छा लगेगा। बाकी इस रूम में भी आप देख सकते हैं, इसमें भी चार लाइट है सीलिंग पर और उधर एक लाइट रहेगा, इधर लाइट नहीं देने बोले हैं, दे सकते हैं, लेकिन इसमें छज्जी नहीं है, इसकी वजह से एक लाइट वहाँ, एक लाइट वहाँ, एक लाइट यहाँ, तीन लाइट, चार स्पॉट लाइट है। और उधर में एक एसी का board रहेगा जो कि उसी में एक बेड स्विच भी रहेगा और यहाँ पर इसका स्विच board रहेगा, मेन board. तो इस रूम का इस तरह से, इससे ज़्यादा board दीजिएगा तो ख़राब लगेगा, घर जो है आपका ख़राब लगेगा, अच्छा नहीं लगेगा। ओके फ्रेंड्स, video अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।